नमस्कार, आप देख रहे हो झलको बीकानेर, मैं नंदिता आपरे साथ। देश की रक्षा में तैनात एक 30 वर्षीय आर्मी जवान कुछ दिन की छुट्टी पर खुद के घर आ रखा हा और वापस ड्यूटी पर जा रहा हा। इस दौरान एक सड़क हादसा की चपेट में आ गया। रोशनी का त्योहार दिवाली पहला आर्मी जवान के घर में दुख को अंधेरो पसर गयो। घटना बीकानेर के napasar thana क्षेत्र में कल रात घटित हुई, जटे ओवरटेक करने के चक्कर में एक ट्रक जवान की बाइक ने टक्कर मार दी। टक्कर इतनी तेज ही कि जवान की मौका पर ही जान निकल गई और भी की बाइक का चकनाचूर हो गया। आर्मी जवान को शव फिलहाल napasar hospital की मोर्चरी में रखवाया गया है। napasar thana अधिकारी जसवीर बताया कि gosaisar गांव आर्मी जवान radheshyam jaat सोमवार रात बाइक पर जा रहा है। इस दौरान एक ट्रक बीरी बाइक ने टक्कर मार दी। राहगीर पुलिस ने सूचना दी कि तो बड़ो हादसो इस सड़क पर घटित हुई है, तो पुलिस शव ने napasar hospital ले गई। बटे ही पुलिस ट्रक ने सीज भी कर दियो। हादसा की जानकारी मिलने पर जवान का परिजन भी हॉस्पिटल पहुंचा। मिली जानकारी के अनुसार राधेश्याम पिछला दिना छुट्टी पर बीकानेर खुद का घर आया हा। सोमवार रात ने बाइक पर घर निकला हा वापस ड्यूटी जाने के लिए। राधेश्याम ने bikaner railway station पहुंचना हो, लेकिन भी पहला ही आ घटना घटित हुई। आपने बताया दूं, gosaisar गांव में रहने वाला जवान radheshyam jaat राष्ट्रीय राइफल में तैनात था। वे लाला 10 सालों सेना में खुद की सेवा दे रहा है। राधेश्याम की शादी भी हो रखी है और बच्चा भी है। दिवाली पहला राधेश्याम के घर में अंधेरो छाए गो, क्योंकि बारे माता पिता को दीपक घर को चिराग इस दुनिया में चले गयो। पुलिस इस हादसा के बारे में सेना ने रिपोर्ट भेज दी है। सैन्य अधिकारियों के आने के बाद जवान को पोस्टमार्टम करवाया जाए। पुलिस इस हादसा के बारे में जिला सैनिक अधिकारी यश राठौड़ भी बातचीत करने को प्रयास करियो, पर बाऊ संपर्क नहीं हो पायो। फिलहाल पुलिस पूरी मामला की जांच कर रही है और ट्रक का ड्राइवर की भी तलाश कर रही है। अभी के लिए तो ही मामला से जुड़ी जो भी जानकारी मिली आप तक पहुंचाता रहे। तब तक के लिए देखता रहिए झलको बीकानेर।